Gyan the treasure में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे महर्षि पराशर के बयालीस सूत्र, बयालीस सूत्र, जो भविष्य कथन जानने के लिए बहुत ही सहायक हो सकते हैं। वेदव्यास के पिता महर्षि पराशर ने जब अपनी ज्योतिषीय गणना से यह देखा कि आने वाले समय में पृथ्वी पर एक बहुत ही बड़ा महाविनाशकारी विश्व युद्ध होगा, जिसमें भयंकर अस्त्रों शस्त्रों के प्रयोग से पृथ्वी के झुकाव और गति में परिवर्तन आएगा। परिणाम स्वरूप तत्कालीन ज्योतिषीय गणना द्वारा भविष्य कथन के सिद्धांत विफल हो जाएंगे। तब उन्होंने युद्ध उपरांत पृथ्वी निवासियों के लिए फलित ज्योतिष के नए सिद्धांतों की रचना की, जिसमें पराशर की विंशोत्तरी महादशा तथा राहु केतु का समावेश किया, जो आज फलित ज्योतिष का मूल आधार है। इसके अलावा उन्होंने ज्योतिष पर बहुत से बड़े बड़े ग्रंथों की भी रचना की, जिनके आधार पर आज भी भविष्य कथन किया जाता है। सभी ग्रंथों के ज्योतिषीय सिद्धांत के सार ग्रंथ के रूप में महर्षि पराशर द्वारा लघु पराशरी में भविष्य कथन के मूल सिद्धांतों को मात्र बयालीस श्लोकों में बतलाया गया है। लघु पराशरी संस्कृत श्लोकों में फलित ज्योतिष का एक अत्यंत लघु ग्रंथ है। इसे जातक चंद्रिका भी कहते हैं। इसमें कुल बयालीस श्लोक हैं, जो पांच अध्यायों में विभक्त। एक है संज्ञा संज्ञा अध्याय, योगाध्याय, आयुर्दर्दा अध्याय, दशाफलाध्याय और पांचवा है शुभाशुभ ग्रह कथनाध्याय। बाद में मनीषियों ने इन फलित सूत्रों के आधार पर कई बड़े बड़े ग्रंथ की रचना की। आज महर्षि पराशर के फलित ज्योतिष संबंधी सिद्धांतों के अन्य कोई पद्धति सामान्यतः प्रयोग में दिखाई नहीं देती है। अभी पहला है, यह श्रुतियों का सिद्धांत है जिसमें प्रजापति के शुद्ध अंतःकरण बिंब फल के समान लाल अधर वाले और वीणा धारण करने वाले तेज जिसकी आराधना करता हूँ को समर्पित करता हूँ, उनका पहला सूत्र। दूसरे सूत्र में कहते हैं, मैं महर्षि पराशर के होरा शास्त्र को अपनी मति के अनुसार विचार कर ज्योतिषियों के आनंद के लिए नक्षत्रों के फलों को सूचित करने वाले ऊर्ध्वोदय प्रदीप ग्रंथ का संपादन करता हूँ। हम इसमें नक्षत्रों की दशा के अनुसार ही शुभ अशुभ फल कहते हैं। इस ग्रंथ के अनुसार फल कहने में विंशोत्तरी दशा ही ग्रहण करनी चाहिए, अष्टोत्तरी दशा यहाँ ग्राह्य नहीं है। सामान्य ग्रंथों पर से भाव, राशि इत्यादि की जानकारी ज्योतिष शास्त्रों से जानना चाहिए। इस ग्रंथ में जो विरोध संज्ञा है वह शास्त्र के अनुरोध से कहते हैं।
सभी ग्रह जिस स्थान पर बैठे हों उससे सातवें स्थान को देखते हैं। शनि तीसरे व दसवें, गुरु नवम व पंचम तथा मंगल चतुर्थ व अष्टम स्थान को विशेष देखते हैं। छठा, कोई भी ग्रह त्रिकोण का स्वामी होने पर शुभ फलदायक होता है। लगन, पंचम और नवम भाव को त्रिकोण कहते हैं तथा त्रिषडाय का स्वामी हो तो पाप फलदायक होता है। तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव को त्रिषडाय कहते हैं। बाली स्थित के बावजूद त्रिषडाय के स्वामी अगर त्रिकोण के भी स्वामी हों तो अशुभ फल ही आते हैं। त्रिषडाय के अधिपति स्वराशि के होने पर पाप फल नहीं देते हैं। अभी सौम्य ग्रह, सौम्य ग्रह कहते हैं बुध, गुरु, शुक्र और पूर्ण चंद्र। सौम्य ग्रह यदि केंद्रों के स्वामी हों तो शुभ फल नहीं देते हैं। क्रूर ग्रह, क्रूर ग्रह में रवि, शनि, मंगल, छिन्न चंद्र और पापग्रस्त बुध। क्रूर ग्रह यदि केंद्र के अधिपति हों तो वे अशुभ फल नहीं देते हैं। ये अधिपति भी उत्तरोत्तर क्रम में बली हैं। बली है इन the sense यानी चतुर्थ भाव से सातवां भाव अधिक बली, तीसरे भाव से छठा भाव अधिक बली। अभी आठवां सूत्र, लगन से दूसरे अथवा बारहवें भाव के स्वामी दूसरे ग्रहों के सहचर्य से शुभ अथवा अशुभ फल देने में सक्षम होते हैं। इसी प्रकार अगर वे स्व स्थान पर होने के बजाय अन्य भावों में हों तो उस भाव के अनुसार फल देते हैं। इन भाव के अधिपतियों का खुद का कोई आत्मनिर्भर रिजल्ट नहीं होता है। नौवां सूत्र, अष्टम स्थान भाग भाव का व्यय स्थान है। मतलब सरल शब्दों में आठवां भाव नौवें भाव से बारहवें स्थान पर पड़ता है, अतः शुभ फलदायी नहीं होता है। यदि लग्नेश भी हो तो भी शुभ फल देता है, पर यह स्थिति केवल मेष और तुला लग्न में आती है। दसवां सूत्र है कि शुभ ग्रहों के केंद्राधिपति होने के दोष गुरु और शुक्र के संबंध में विशेष हैं। ये ग्रह केंद्रापति केंद्राधिपति होकर मारक स्थान में हो या इनके अधिपति हो तो बलवान मारक बनते हैं। मारक स्थान का मतलब है दूसरे और सातवें भाव। ग्यारहवां सूत्र है, केंद्रापति दोष शुक्र की तुलना में बुध का कम और बुध की तुलना में चंद्र का कम होता है। इसी प्रकार सूर्य और चंद्रमा को अष्टमेश होने का दोष नहीं लगता है।
बारहवां सूत्र, मंगल दशम भाव का स्वामी हो तो शुभ फल देता है, किंतु वही त्रिकोण का स्वामी भी हो तब भी शुभ फलदायी होगा, केवल दशमेश होने से नहीं देगा। ये पर यह स्थिति केवल कर्क लग्न में ही बनती है। अभी तेरहवां सूत्र, राहु और केतु जिन जिन भावों में बैठते हैं अथवा जिन जिन भाव के अधिपतियों के साथ बैठते हैं, तब उन भावों अथवा साथ बैठे भाव अधिपतियों के द्वारा मिलने वाले फल ही देंगे। यानी राहु और केतु जिस भाव राशि में होंगे अथवा जिस ग्रह के साथ होंगे उसके फल देंगे। फल भी भावों और अधिपतियों के मुताबिक होगा। वही चौदहवां सूत्र, ऐसे केंद्रापति केंद्राधिपति और त्रिकोणाधिपति जिनकी अपनी दूसरी राशि भी केंद्र और त्रिकोण को छोड़कर अन्य स्थानों में नहीं पड़ती हो, तो ऐसे ग्रहों के संबंध विशेष योग फल देने वाले होते हैं। पंद्रहवां सूत्र, बलवान त्रिकोण और केंद्र के अधिपति खुद दोषयुक्त हो लेकिन आपस में संबंध बनाते हैं तो ऐसा संबंध योग कारक होता है। फिर सोलहवां सूत्र, धर्म और कर्म स्थान के स्वामी अपने अपने स्थानों पर हों अथवा दोनों एक दूसरे के स्थानों पर हों तो वे योग कारक होते हैं। यहाँ कर्म स्थान दसवां भाव है और धर्म स्थान नौवां भाव है। दोनों के अधिपतियों का संबंध योग कारक बताया गया है। सत्रहवां सूत्र, नवम और पंचम स्थान के अधिपतियों के साथ बलवान केंद्राधिपति का संबंध शुभ फलदायक होता है। इसे राजयोग कारक भी बताया गया है। अठारहवां सूत्र, योग कारक ग्रह। योग कारक यानी केंद्र और त्रिकोण के अधिपति। योग कारक ग्रहों की दशा में बहुधा राजयोग की प्राप्ति होती है। योग कारक संबंध रहित ऐसे शुभ ग्रहों की दशा में भी राजयोग का फल मिलता है। अभी उन्नीसवां सूत्र, योग कारक ग्रहों से संबंध रखने वाला पापी ग्रह अपनी दशा में तथा योग कारक ग्रहों की अंतर्दशा में जिस प्रमाण में उसका स्वयं का बल है तदनुसार वह योग फल देता है। यानी पापी ग्रह भी एक कोण से राजयोग में कारकत्व की भूमिका निभा सकता है। फिर बीसवां सूत्र है, यदि एक ही ग्रह केंद्र और त्रिकोण दोनों का स्वामी हो तो वह योग कारक होता है। उसका यदि दूसरे त्रिकोण से संबंध हो जाए तो उससे बड़ा शुभ योग क्या हो सकता है, तो वो सबसे बड़ा शुभ योग होगा। अभी इक्कीसवां सूत्र, राहु अथवा केतु यदि केंद्र या त्रिकोण में बैठे हों और उनका किसी केंद्र अथवा त्रिकोणाधिपति से संबंध हो तो योग कारक होता है।
फिर बाईसवां सूत्र, धर्म और कर्म भाव के अधिपति यानी नवमेश और दशमेश यदि क्रमशः अष्टमेश और लाभेश हों तो इनका संबंध योग कारक नहीं बन सकता है। उदाहरण के तौर पर मिथुन लग्न, इस स्थिति को राजयोग भंग भी मान सकते हैं। फिर तेईसवां सूत्र, जन्म स्थान से अष्टम स्थान को आयु स्थान कहते हैं और इस आठवें स्थान से आठवां स्थान आयु आयु की है, अर्थात लग्न से तीसरा भाव। दूसरा भाव आयु का व्यय स्थान कहलाता है। अतः द्वितीय और सप्तम भाव मारक स्थान माने गए हैं। अगला सूत्र, द्वितीय एवं सप्तम मारक स्थानों में द्वितीय स्थान सप्तम की तुलना में अधिक मारक होता है। इन स्थानों पर पाप ग्रह हों और मारकेश के साथ मुक्ति कर रहे हों तो उनकी दशाओं में जातक की मृत्यु होती है। पच्चीसवां सूत्र, यदि उनकी दशाओं में मृत्यु की आशंका न हो तो सप्तमेश और द्वितीयेश की दशाओं में मृत्यु होती है। छब्बीसवां सूत्र, मारक ग्रहों की दशाओं में मृत्यु न होती हो तो कुंडली में जो पाप ग्रह बलवान हो उसकी दशा में मृत्यु होती है। व्ययाधिपति की दशा में मृत्यु न हो तो व्ययाधिपति से संबंध करने वाला पाप ग्रह की दशा में मरण योग बनेगा। व्ययाधि व्ययाधिपति का संबंध पाप ग्रहों से न हो तो व्ययाधिपति से संबंधित शुभ ग्रहों की दशा में मृत्यु का योग बताना चाहिए, ऐसा समझना चाहिए। व्ययाधिपति का संबंध शुभ ग्रहों से भी न हो तो जन्म लगन से अष्टम स्थान के अधिपति की दशा में मरण होता है, अन्यथा तृतीयेश की दशा में मृत्यु होगी। फिर सत्ताईसवां सूत्र, मारक ग्रहों की दशा में मृत्यु ना आवे तो कुंडली में जो बलवान पाप ग्रह है उनकी दशा में मृत्यु की आशंका होती है। ऐसा विद्वानों को मारक कल्पित करना चाहिए। अट्ठाईसवां, पाप फल देने वाला शनि जब मारक ग्रहों से संबंध करता है तब पूर्ण मारकेशों को अतिक्रमण कर निसंदेह मारक फल देता है, इसमें संशय नहीं है। उनतीसवां, सभी ग्रह अपनी दशा और अंतर्दशा में अपने भाव के अनुरूप शुभ तथा अशुभ फल प्रदान करते हैं। सभी ग्रह अपनी महादशा की अपनी ही अंतर्दशा में शुभ फल प्रदान नहीं करते हैं। तीसवां सूत्र, दशानाथ जिन ग्रहों के साथ संबंध करता हो और जो ग्रह दशानाथ सरीखा समान धर्मा हो वैसा ही फल देने वाला हो तो उसकी अंतर्दशा में दशानाथ स्वयं की दशा का फल देता है। इकतीसवां, दशानाथ के संबंध रहित तथा विरुद्ध फल देने वाले ग्रह की अंतर्दशा में दशाधिपति और अंतर्दशाधिपति दोनों के अनुसार दशाफल कल्पना करके समझना चाहिए।
अभी बत्तीसवां, केंद्र का स्वामी अपनी दशा में संबंध रखने वाले त्रिकोणेश की अंतर्दशा में शुभ फल प्रदान करता है। त्रिकोणेश भी अपनी दशा में केंद्रेश के साथ यदि संबंध बनाए तो अपनी अंतर्दशा में शुभ फल प्रदान करता है। यदि दोनों का परस्पर संबंध न हो तो दोनों अशुभ फल देते हैं। तैंतीसवां, यदि मारक ग्रहों की अंतर्दशा में राजयोग आरंभ हो तो वह अंतर्दशा मनुष्य को उत्तरोत्तर राज्याधिकार से केवल प्रसिद्ध कर देती है, पूर्ण सुख नहीं दे पाती है। चौंतीसवां, अगर राजयोग करने वाले ग्रह की संबंधी शुभ ग्रहों की अंतर्दशा में राजयोग का आरंभ हो तो राज्य से सुख और प्रतिष्ठा मिलती है। राजयोग करने वाले से संबंध न करने वाले शुभ ग्रहों की दशा प्रारंभ हो तो फल सम होते हैं। फलों में अधिकता या न्यूनता नहीं दिखाई देगी, जैसा है वैसा ही बना रहेगा। योग कारक ग्रहों के साथ संबंध करने वाले शुभ ग्रहों की महादशा के योग कारक ग्रहों की अंतर्दशा में योग कारक ग्रह योग का शुभ फल क्वचित देते हैं। छत्तीसवां, राहु केतु यदि केंद्र अथवा त्रिकोण में स्थित होकर किसी भी ग्रह के साथ संबंध नहीं करते हों तो उनकी महादशा में योग कारक ग्रहों की अंतर्दशा में उन ग्रहों के अनुसार शुभ योग कारक फल देते हैं। यानी कि शुभारूढ़ राहु केतु शुभ संबंध की अपेक्षा नहीं रखते, बस वे पाप संबंधी नहीं होने चाहिए, तभी कहे हुए अनुसार फलदायक होते हैं। राजयोग रहित शुभ ग्रहों की अंतर्दशा में शुभ फल होगा ऐसा समझना चाहिए। अभी सैंतीसवां और अड़तीसवां दोनों एक साथ बता देता हूँ। यदि महादशा के स्वामी पाप फल प्रद ग्रह हो तो उनके असंबंधी शुभ ग्रह की अंतर्दशा पाप फल ही देती है। उन महादशा के स्वामी पापी ग्रहों के संबंधी शुभ ग्रह की अंतर्दशा मिश्रित फल देती है, मतलब शुभ और अशुभ दोनों फल देगी। पापी दशादीप से असंबंधी योग कारक ग्रहों की अंतर्दशा अत्यंत पाप फल देने वाली होती है। उनचालीसवां, मारक ग्रहों की महादशा में उनके साथ संबंध करने वाले शुभ ग्रहों की अंतर्दशा में दशानाथ मारक नहीं बनता है, परंतु उसका संबंध रहित पाप ग्रह अंतर्दशा में मारक बनते हैं। पराशर जी के चालीसवां सूत्र बता रहा हूं। शुक्र और शनि अपनी अपनी महादशा में अपनी अपनी अंतर्दशा में अपने अपने शुभ फल देते हैं। यानी शही यानी शनि महादशा में शुक्र की अंतर्दशा हो तो शनि के फल मिलेंगे, शुक्र की महादशा में शनि के अंतर में शुक्र के फल मिलेंगे। इस फल के लिए दोनों ग्रहों के आपसी संबंध की अपेक्षा भी नहीं करनी चाहिए।
फिर इकतालीसवां, दसम स्थान का स्वामी लग्न में और लग्न का स्वामी दशम में, ऐसा योग हो तो राजयोग समझना चाहिए। इस योग पर विख्यात और विजयी ऐसा ही मनुष्य होता है। आखिरी बयालीसवां सूत्र पराशर जी का हम आपको बताने जा रहे हैं। नवम स्थान का स्वामी दशम में और दशम स्थान का स्वामी नवम में हो तो ऐसा योग राजयोग होता है। इस योग पर विख्यात और विजयी पुरुष होता है। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।